सब्सक्राइब के आइकन पे क्लिक करके सब्सक्राइब करें PIHOO TV को और नोटिफिकेशन बेल के आइकन पे क्लिक करें हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Hey guys, good morning, welcome to PIHOO TV. Friends, आज की इस वीडियो में हम kurti ke slits पे ये वाला डिज़ाइन बनाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले kurti को उल्टा करते हुए बिछा लेंगे, जैसे कि मैंने बिछा रखा है। अब यहाँ तक हमारी फिटिंग की सिलाई ख़त्म हो रही है, तो मैंने इस पे मार्क कर दिया। अब जितना आपने मार्जिन रखा होगा, जैसे कि मैंने दो इंच मार्जिन रखा हुआ है, तो दो दो इंच पे मार्क कर लेंगे। इसी तरह से इस साइड पे भी मार्क कर लेना है। अब इन निशानों को मिलाते हुए स्केल की हेल्प से सीधी लाइंस ड्रॉ कर लेंगे। अगर आप इस तरह से लाइंस नहीं लगाना चाहते तो इस तरह से जितना भी आपने मार्जिन रखा है उस पर कट्स लगा लीजिए, क्योंकि हमने नीचे वाली साइड है जो kurti की, उस पर भी डिज़ाइन बनाना है। अब इसको इस तरह से जो हमने लाइंस लगाई हैं इन तक इस तरह से फोल्ड करते हुए इस पर आयन कर लेंगे और नीचे वाली साइड को इस तरह से फोल्ड करते हुए इस पर भी आयन कर लेंगे। इसी तरह से दूसरी साइड की स्लिट को भी हम फोल्ड कर लेंगे। तो अब ये मैंने दोनों साइड की स्लिट्स फोल्ड कर ली हैं। अब इस तरह से खोलते हुए रखना है और जो क्रीज है इसको हम चौक की हेल्प से इस तरह से हाईलाइट कर लेंगे। अब हम इसको इस तरह से खोलते हुए रखेंगे। तो मैंने इस तरह से देखिए दोनों तरफ की स्लिट्स पे हाईलाइट कर लिया क्रीज को। अब इसको उठा देंगे और फ्यूजिंग पेपर लेंगे। आप चाहो तो बुकरम भी ले सकते हो। और इसकी चौड़ाई हमने दो इंच ली है और इसकी लंबाई जितनी kurti की स्लिट लंबी होगी उससे एक इंच या फिर डेढ़ इंच ज़्यादा ले लेंगे। इस तरह से ये देखिए। अब इस पे हम आधे इंच पे एक मार्क करेंगे। इस तरह से पूरी लंबाई में आधे इंच पे मार्क करते हुए एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ स्टार्टिंग में एक इंच पे एक मार्क करेंगे। अब इस पे बैंगल की हेल्प से शेप ड्रॉ करेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पे एक इंच पे इस तरह से मार्क करेंगे, क्योंकि हम जो कर्व इसमें ड्रॉ करेंगे इसकी ऊंचाई सेंटर में से एक इंच होगी। अब इसी तरह से पूरे में शेप्स ड्रॉ कर लेंगे। ये मैंने छोटे बच्चे की बैंगल ली है। अगर आपके पास बैंगल अवेलेबल नहीं है छोटे बच्चे की तो एक बुकरम का पीस लीजिए और इसके सेंटर पे एक इंच पे मार्क कीजिए और इस तरह से एक मार्क और कीजिए स्टार्टिंग में। अब ये देखिए जो मैंने कर्व बनाई है ये सवा दो इंच चौड़ी है नीचे से, 2.25 इंच। तो इस पे जो आपने ये नीचे मार्क किया है इससे रखते हुए सवा दो इंच पे निशान लगाइए और फ्री हैंडेड इसमें शेप ड्रॉ कर लीजिए। अब इस पे कटिंग कर लेंगे और इस पैटर्न को अब रखते हुए शेप्स ड्रॉ कर लेंगे। तो इस तरह से पूरे पैटर्न में शेप्स ड्रॉ करने के बाद इस पर कटिंग कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इसकी चौड़ाई कम या ज़्यादा भी कर सकते हो और जो सेंटर में से मैंने इस कर्व को एक इंच तक उठाया है, आप चाहो तो उसको पौना एक इंच या फिर आधा इंच भी कर सकते हो। अब ये पैटर्न कट गया है, इसे कपड़े की उल्टी साइड में रखते हुए पेस्ट कर लेंगे। ये देखिए, पैटर्न के दोनों तरफ मैंने आधा आधा इंच कपड़ा छोड़ा है। अब इसकी इस साइड को फोल्ड करते हुए रफ स्टिच लगा लेंगे। तो इस तरह से हमने चार पैटर्न रेडी कर लेने हैं। इसे कुर्ती की सीधी साइड पे इस तरह से प्लेस करते हुए स्टिच करना है। यहाँ पे हमारी फिटिंग की सिलाई ख़त्म हो रही है, तो यहाँ पे हम इस पैटर्न को इस तरह से रखेंगे और ये जो पैटर्न के ऊपर लाइन लगी हुई है और ये जो नीचे क्रीज है हमारी, इसके ऊपर ओवरलैप करते हुए आनी चाहिए ये लाइन। अब हम कपड़े को अच्छे से सेट करते हुए रखेंगे और इसके ऊपर पैटर्न रखते हुए स्टिच करना है। ये मैं यहाँ पे इस पे मार्क कर रही हूँ। ये जो हमारा मार्क हमने किया है, ये जो ऊपर इस पे मार्क है, इससे थोड़ा सा जस्ट नीचे, जस्ट क्वार्टर इंच के करीब नीचे करते हुए फिर स्टिच करेंगे। अब हम इसमें इस तरह से स्टिच लगा रहे हैं ताकि हमारा ये यहाँ पे फिक्स हो जाए। ये देखिए, जो ये हमारी फिटिंग की सिलाई है उसके बिल्कुल पास में स्टिच लगाया है। तो अब हम इस पे एक रफ स्टिच दे देंगे। नीचे वाले मार्क को ध्यान में रखते हुए फिर स्टिच लगाइए। ये हम इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि जब हम इस पैटर्न को स्टिच करेंगे तो हमारा जो पैटर्न है वो आगे पीछे ना हो। अब ये हमारा फिक्स हो गया है। अब हम यहाँ पैटर्न के किनारे पे स्टिच करेंगे, पैटर्न के ऊपर स्टिच नहीं लगाना है। और फ्रेंड्स, हमने इस कुर्ती की जो सलवार है उसके पोंचों पे भी ये डिज़ाइन बनाया है। अगर आप देखना चाहते हो तो इस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से देख सकते हो। तो इसी तरह से पूरे में स्टिच लगा लेंगे। ये देखिए, इस तरह से हमने बिल्कुल पास में स्टिच लगाया है, पैटर्न के ऊपर स्टिच नहीं लगाया है। अब यहाँ से क्वार्टर इंच के करीब कपड़ा छोड़ते हुए बाकी कपड़े की कटिंग कर लेंगे और पूरे पैटर्न में नॉचेस दे देंगे सिलाई से दूर रखते हुए, ताकि जब हम इसे पलटें तो इजीली पलट जाए। अब हम इसे उल्टी साइड में पलट लेंगे क्योंकि हमने इसे कुर्ती की सीधी साइड पे रखते हुए स्टिच किया है। तो अब इस तरह से ये पलट गया है और इस पे आयन कर लेंगे। तो ये मैंने आयन करते हुए ले लिया है और इस साइड में भी पैटर्न लगा लिया है और ये इसकी उल्टी साइड है। अब हमने इस पे लगाने के लिए गोल्डन कलर की पाइपिंग ली है। इसको इस तरह से रखते हुए इस पे अटैच करेंगे।
अब इसी तरह से हम स्टिच करते हुए यहाँ ऊपर हिप तक पहुँच गए हैं। अब यहाँ पे हमने पाइपिंग को करीब करीब एक इंच ऊपर की तरफ इस तरह से निकाल देना है और फिर आगे स्टिच कंटिन्यू करना है। और जैसे हमने पहले पाइपिंग लगाई है सेम उसी तरह से अटैच करते हुए कंप्लीट कर लेंगे इस साइड में भी। तो ये हमने पाइपिंग लगा ली है। अब यहाँ पे उल्टी साइड में इस तरह से इस पे कट्स दे देने हैं जहाँ पे हमारे ये कॉर्नर्स हैं। और अब यहाँ पे पाइपिंग के किनारे और यहाँ पे तुरपाई कर लेंगे। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो कंप्लीट होती है। आई होप आपको ये डिज़ाइन अच्छा लगा हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.